दोनों समय का भोजन मां बनाती है। जीवन करके भोजन का प्रबंध करने वाले पापा को हम सहज ही भूल जाते हैं। कभी चोट या ठोकर लगे तो ओ मां मुंह से निकल जाता है, लेकिन रास्ता पार करते समय कोई ट्रक पास आकर ब्रेक लगाए तो बाप रे मुंह से निकलता है। क्योंकि छोटे-छोटे संकट तो मां के लिए हैं, बड़े संकट आने पर पापा ही याद आते हैं। पिता वो वट वृक्ष है जिसकी शीतल छाव में पूरा परिवार चैन से जीता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। तो आज के विशेष उपाय में जैसे मैंने आपको बताया था, भाग्य का लिखा यदि निश्चित है तो जाप करने से कोई धनवान कैसे बन सकता है, मंत्र किस प्रकार कार्य करते हैं, रोगी कैसे ठीक हो सकता है, संतानहीन किस नियम से संतान प्राप्त कर सकता है, इस प्रकार के प्रश्न दिमाग में आते ही हैं। पाप कर्म और पुण्य कर्म का भोग सभी को स्वतः प्राप्त होता है, पर कुछ कर्म भोग ऐसे भी हैं जो कर्म से ही कट जाते हैं। कर्म की बेड़ी, कर्म की छैनी हथौड़ी से कट जाते हैं। जिस शक्ति से पाप कर्म बनता है उसी शक्ति द्वारा पुण्य कर्म भी संपन्न होता है। अशुभ, अपवित्र, पतित, दोषी, पापी का जप चिंतन भी कर्म है और शुभ पवित्र साधु का सद्गुण संपन्न का जाप चिंतन भी कर्म है। जब हम शक्ति संपन्न पवित्र कल्याणकारी शक्तियों का अर्थात देवताओं का आवाहन स्मरण करते हैं, याद करते हैं, तब उनकी दया दृष्टि से हमारे दुख संकट दूर हो सकते हैं। एक रहस्य की बात जानने समझने लायक है कि हमारे पास यदि पैसा होता है तो कोई भी कार्य आसानी से पूरा हो जाता है। यदि पैसा नहीं होता तब उधार लेकर भी काम पूरा किया जाता है। इसी प्रकार मनुष्य अपने पुण्यों से अपनी अभिलाषा पूर्ण करता है, पर जब पुण्य रूपी पूंजी नहीं होती तब शक्ति संपन्न देवताओं की शरण लेकर उनकी दया से अपनी कामना की पूर्ति कर लेता है, पर देवताओं का ऋणी हो जाता है। इसलिए मंत्र जाप के पश्चात साधक को हवन करके दान करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आप अक्सर देखते होंगे जब भी कोई हवन होता है, हवन के बाद में एक बार जरूर पंडित जी बोलते हैं कि जो भी यहाँ पे चीजें आपको दिख रही है, संपन्न होने के बाद में इन सभी चीजों को आप दान करें। दान करने से ऋण कटता है। जितना दान पुण्य किया जाएगा उतना ही शीघ्रता से ऋण कट जाएगा। सफलता प्राप्त करने पर जो जातक साधक सेवा दान पुण्य तप नहीं करते वह ऋणी रह जाते हैं और उनकी सफलता कुछ समय पश्चात जल्दी असफलता में बदल जाती है। इसीलिए देवी देवताओं के उपासक को चाहिए कि अपनी इच्छाओं को कम करते हुए तन द्वारा, धन द्वारा, योग्यता द्वारा दूसरों की सेवा सहायता भी करता रहे। ईर्ष्या, क्रोध, द्वेष, लोभ, क्रूरता, कठोरता, ये सभी जो हैं ये पाप की वृद्धि नहीं होने दे।
अधर्म से, पाप से, हिंसा से, अंत में सब पापों के मूल अज्ञान से हमेशा सावधान रहें। आशा करता हूं आपको आज का एपिसोड पसंद आया होगा।